गुद्ध के तिलों से उपर जाती लाशों के धेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सड़कों के द्रश्य सामने आते हैं उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों की अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा दिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय थरदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे लेलू महोदय थरदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंकियों के बंगलों के आखाओं की नाखवनी हस्ती है और शहीद हुए हमारे जवानों की आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया, नन्यनोनी हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मे मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महुद है, किसी भी युद्व को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्वों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानवादिकारों के क हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं, कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं, क्योंकि महुद है, भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का दर सता रहा होता है, वो ये जानते हैं, कि चाहिए एक उगरवादी की राइ नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महुद है, मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महुद है, फूल को श्रिंगार दो, ये मुम्किन नहीं, और एक वीर को जनकार दो, ये मुम्किन नहीं, जो हाथ बांदे सेना के, ऐसे मानवादिकार का पालन संभाब नहीं, महुद है, आज सत्यनिस्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकबादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो भी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महुदै हमें अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाद है अंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है मोदे जब पुलवाम में 44 जवान सहीद हुए 36 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परंतु जब जेन्यू विस्पी ध्याले में एक देश द्रोही के द्वाहा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस जलने देंगे जिस कोक से अब जल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तुम सिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उस कनहिया के सीने में गार दो महोदैं अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे देश की निया प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंगी के लिए सरवोच निया लेके दरवाजे खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाहला करते हुए आतंगबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों सीमा पर लड़ा नहीं जाता चरकों से शालों के आगे रामायन पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धद्दी के घोर को हांसे को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रख्शा के बल एटम बम ही कर सकता है जेहिन जेबहर